I welcome you all my dear student to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले स्टूडेंट LBF publication की जो बुक है स्टूडेंट, ठीक है, class 8 की, उसका chapter number 10, Home they brought her warrior dead. देखो, घर को लाया उन्होंने, उन्होंने मतलब दूसरे वॉरियर्स ने, है ना, ब्रॉट यानी लाया, है ना, हर वॉरियर डेड, उनके वॉरियर को, एक वाइफ है उनके सैनिक को, है ना, जिनके पति हस्बैंड जो थे एक सेना में थे स्टूडेंट, तो उनके वॉरियर को डेड स्थिति में लाया, मतलब उनकी डेड बॉडी को घर पर लाया स्टूडेंट। तो इस पोएम में कुल मिला के स्टूडेंट जो डेड बॉडी आई एक वॉरियर की घर पे, ठीक है ना, तो उनकी जो वाइफ है जो डेड बॉडी को देखकर किस टाइप से रिएक्शन दे रही वो यहाँ पर दिखाया गया स्टूडेंट, ठीक है ना। देखो तो इस पोएम में क्या कुछ है, देखो, in this poem the poet describes the agony of a wife whose husband's dead body has been brought by other warriors. इस पोएम में ना पोएट ने डिस्क्राइब किया है, agony का मतलब होता है बहुत बड़े गहरे दर्द को, है ना, व्यथा को, पेन को, है ना, किसके दर्द को व्यक्त किया है, डिस्क्राइब किया है, ऑफ अ वाइफ, एक पत्नी के दर्द को, हुज हस्बैंड्स डेड बॉडी, जिसके पति की डेड बॉडी को हैज बीन ब्रॉट, लाया गया, किसके द्वारा, बाय अदर वॉरियर्स, दूसरे वॉरियर्स के द्वारा जब घर पर लाया गया पत्नी के सामने, तो उनके जो दर्द है, जो दुख है उस वाइफ का, उसे यहाँ बयां किया गया है। He died, वो जो हस्बैंड है जो है ना, he died fighting for his country, वो जो वॉरियर थे वो, वो मारे गए, उनकी डेथ हो गई अपने देश के लिए लड़ते हुए, ठीक है ना। शी is so shocked, तो उनकी जो वाइफ है ना वो इतनी ज्यादा शॉक्ड है, है ना, इतनी ज्यादा व्यथित है स्टूडेंट, है ना, बाय his death, अपने पति की डेथ से, that, that की she is not even weeping, इतना ज्यादा सदमा लग गया इस दुख का कि वो इतनी ज्यादा दुखी है, शॉक्ड है कि वो रो तक नहीं पा रही student. She is not even weeping, वो रो भी नहीं रही है स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं स्टूडेंट पूरी पोएम। तो यहाँ पर क्या किया, हर पैराग्राफ में स्टूडेंट उसे रोने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। वो जो वाइफ है उसे उनकी सहेलियों के द्वारा ये कहा जा रहा है कि आप रो दो, क्योंकि जब आप रोएँगे नहीं ना तो ये जो दर्द है, जो सदमा है, कहीं आपकी जान न ले ले, ठीक है स्टूडेंट, अटैक टाइप का ना आ जाए इस दर्द की वजह से, दुख की वजह से, क्योंकि रोने से दिल हल्का हो जाता है, दुख थोड़ा सा बाहर आ जाता है स्टूडेंट, ठीक है। देख लेते हैं। Home they brought her warrior dead, घर लाया उन्होंने उसके एक वॉरियर को, उस वाइफ के जो सैनिक थे जो है ना, उनके पति को, डेड बॉडी को घर को लाया गया, ठीक है ना। सी नॉर सूंड नॉर अटर्ड क्राई, ना तो वो सूंड का मतलब होता है फेंट हो जाना, बेहोश हो जाना, अनकॉन्शियस हो जाना, है ना। She nor swooned nor uttered cry, ना तो जो उनकी वाइफ है वो ना तो यहाँ पर बेहोश हो रही है और ना ही वो रो रही है, चीख चीख कर जो रोते हैं ना स्टूडेंट उसको क्राई बोलते हैं, ना वो रो रही है ना ही वो बेहोश पड़ गई है। ऑल हर मैडन्स, और उनकी जो सारी की सारी जो सहेलियाँ हैं, मैडन्स है, वॉचिंग, जो उन्हें देख रही है उस वाइफ को, सैड, वो कह रही, क्या कह रही है, सी मस्ट वीप और शी will die, उसे क्या कर देना चाहिए, रो देना चाहिए, नहीं तो उनकी मौत हो जाएगी, है ना, ऐसा वो कह रही है।
Then they praised him soft and low, उसके बाद जो बाहर के जो लोग हैं, जो सहेलियाँ उनकी, वो तारीफ कर रही है सॉफ्ट एंड लो, है ना, धीरे धीरे काल्म तरीके से बड़े आराम से तारीफ कर रही है। किसकी? उनके हस्बैंड की डेड बॉडी जो आई है उसकी तारीफ कर रही है और क्या बोल रही है, called him worthy to be loved, और कह, कह रही है कि ये तो सबके चहेते थे, है ना, ये कौन, कौन थे जो वॉरियर, ये सबके चहेते थे। Truest friend on and noblest foe, foe, एक सच्चा मित्र हो या एक जानी दुश्मन क्यों ना हो, वो सबके चहेते थे, सब उन्हें पसंद करते थे स्टूडेंट, ठीक है ना, ऐसा वो कह रही है। येट, ऐसा कहने के बाद भी yet she neither spoke nor moved, ना तो वो कह रही है और ना ही वो हिल रही है अपनी जगह से। ये जो वाइफ है इतना सब सुनने के बाद भी वो एक शब्द भी नहीं बोल रही है और अपने जगह से हिल तक नहीं रही है, बिल्कुल सुन्न पड़ी हुई है स्टूडेंट, ठीक है ना। तो ये भी चाह रहे हैं ऐसा करने पर वो रो देगी, लेकिन ये भी प्रयास सफल नहीं हो पाया, वो नहीं रो पा रही है। आगे देखो, स्टोल अ मेडन, स्टोल का मतलब होता है धीरे धीरे बिल्कुल टू मूव क्वाइटली, बड़े चुपचाप तरीके से अपने जगह से हिलना या खिसक जाना। तो stole a maiden from her place, एक सहेली थी वो अपने जगह से बिल्कुल चुपचाप खिसक रही वहाँ से। Lightly to the warrior step, और धीरे से हल्के पैरों से वो कहाँ पर जा रही है, जहाँ पर वो वॉरियर की डेड बॉडी को रखी गई वहाँ पर आ गई वो खिसकते हुए। Took the face cloth from the face, और चेहरे के ऊपर से उस फेस क्लॉथ को हटा रही है स्टूडेंट उस डेड बॉडी से। येट, और, और वो फेस क्लॉथ हटाने के बाद भी yet she neither moved nor wept, वो अपने जगह से ना तो हिली और ना ही उन्होंने रोई। किसने? इस वाइफ ने, ठीक है ना स्टूडेंट। आगे देखते हैं क्या होता है। Rose a nurse of 90 years, तो अब देखो, अब अगला प्रयास है उन्हें रुलाने का, देखो क्या है, ताकि वो रो दे, है ना, रोना, रोने के लिए प्रोत्साहित करने का एक और प्रयास। रोज अ नर्स, एक नर्स उठी ऑफ 90 इयर्स, जो 90 साल की लगभग है ना, वो एक नर्स उठी अपने जगह से। Set his child upon her knee, और वो वाइफ का जो बच्चा है उस, है ना, उसे क्या की, उस वाइफ के घुटनों के पास सेट कर दी, वहाँ पर ला करके रख दी स्टूडेंट, है ना। Like summer tempest came her tears, जैसे कि कोई गर, गर्मियों में उठने वाला जो तेज तूफान होता है उसके जैसे दुख का तूफान जैसे आंसुओं के रूप में उनके आँखों से बह रहा हो, है ना, ऐसे आँसू वहाँ से बिल्कुल निकलने लगे उनके आँखों से, आँखों से, और वो कह पड़ी, क्या कह पड़ी, sweet my child I live for thee, ये मेरे प्यारे बच्चे मैं तुम्हारे लिए हूँ, क्या हूँ, जिंदा हूँ। I live for दी का मतलब होता है यू, दी का मतलब क्या होता है you. My sweet child, ओ मेरे प्यारे बच्चे, I live, मैं जिंदा हूँ, फॉर you, है ना, मैं तुम्हारे लिए ही जिंदा हूँ, नहीं तो मैं तो कब की इस दुख की वजह से मर जाती या मेरी डेथ हो जाती स्टूडेंट, ठीक है। तो ये Alfred Lord Tennyson के द्वारा लिखी गई, आपको कैसी लगी ये पोएम मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। Thank you very much my dear student.